हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। एक बार फिर से Bitcoin प्रेशर के अंदर है और 22,000 डॉलर को तोड़ के 21,400 डॉलर पे ये चला गया था। इस टाइम पे 22,000 डॉलर पे ट्रेड कर रहा है और उम्मीद करता हूं अगर आप हमें फॉलो कर रहे होंगे तो आपको आइडिया होगा। कल की वीडियो 24 घंटे पहले हमने आपको ये चीज़ बता दी थी कि एक बड़ा क्रैश हो सकता है और उसके पीछे के रीज़न क्या हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो भी देखी होगी और ये भी पहले भी दो तीन दिन पहले भी हमने, और इससे ज़्यादा क्या क्लियर करें, बाद में मत बोलना कि पता नहीं था Bitcoin से पैसे के पैसे कैसे कमाएं, ट्रेड कैसे करें। ये सारी चीज़ें वीडियोस हम इसीलिए बनाते हैं कि आप जो है शॉर्ट टर्म में सीख सकें, लॉन्ग टर्म वाले को कोई फ़र्क नहीं पड़ता बीस हज़ार चौबीस हज़ार डॉलर से, राइट। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे पैनिक ट्रिगर क्यों हुआ वो आपको समझाने की कोशिश करेंगे, उसके पीछे क्या न्यूज़ है वो भी अभी आपको बताएंगे, क्या फंड निकल के आ रहा है वो भी शेयर करेंगे, और यहाँ पे Bitcoin कहाँ पे हमें एंट्री दे रहा है, क्या हमें टेंशन लेने की ज़रूरत है कि नहीं है, और यहाँ पर और दूसरे ALTCOINS के अंदर कहाँ दोबारे से मौका मिल रहा है। Cryptocurrency का चार्म ही यही है कि आपको अगर आपको लगता है मिस कर दी है रैली तो दोबारा एक मौका देने की कोशिश करती है, और जो हमें अभी बनता दिख रहा है। तो सारे कॉइन्स जो भी इंपॉर्टेंट बड़े-बड़े कॉइन्स हैं उनके अंदर कहाँ एंट्री आपकी बन सकती है वो इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं। तो बने रहिएगा हमारे साथ में। चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और उम्मीद करता हूं वीडियो को तो अभी तक आपने लाइक ठोक ही दिया होगा। सिचुएशन कैसी भी हो, अच्छी हो बुरी हो, हम आपके साथ यहां बने हुए हैं और हमारा वादा है कि जो भी अपडेट होगी कोशिश करेंगे आपको सबसे पहले यहां देने की। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Bitcoin को लेके। Bitcoin के अंदर जो मिनट्स रिलीज किए थे, फेड की जो मीटिंग थी, उसके वजह से कुछ पैनिक ट्रिगर हमें 17 अगस्त के आसपास देखने को मिला। यानी कि आप कह लीजिए 3-4 दिन से Cryptocurrency मार्केट के अंदर पैनिक था, क्योंकि उसके अंदर निकल के आया कि फेड जो है आने वाले टाइम के अंदर, सितंबर के अंदर या आने वाले महीने के अंदर जब तक इन्फ्लेशन कंट्रोल में नहीं आएगा, और इन्फ्लेशन की बात करें, यूरोप की बात करें, अमेरिका के अंदर बात करें, बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन पे है। यहाँ पर जब तक कंट्रोल में नहीं आएगा तो वो इंटरेस्ट रेट हाइक करते रहेंगे। और अगर बात करते हैं स्टॉक मार्केट के लिए या Cryptocurrency मार्केट के लिए, ये एक पैनिक वाली न्यूज़ है। इसकी वजह से हमें प्रेशर देखने को मिला पिछले 17 तारीख के आसपास अगर मैं बात करता हूं। लेकिन कल एक फड निकल के आया ट्विटर पे, एक जो है आप कह लीजिए एक रिपोर्ट सामने आई, एक रिलीज सामने आई, और वो जो थिएटर को लेके कि थिएटर के जो सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन है वो सीज करने वाला है। ट्विटर के ऊपर ये जो है फ्लोट हो रहा था। एक्चुअल में आपको बता दूं ये एक फेक या फड न्यूज़ थी। एक्चुअल में ये चीज़ निकल के आई थी Blockfi के लिए, लेकिन यहाँ पर ये जो फेक निकल के आया कि जो Bitfinex है और थिएटर को लेके ये सारी बातें यहाँ निकल के आई कि उनकी चीज़ें सीज हो सकती हैं या उन पे जो है कार्रवाई हो सकती है। और आप सबको पता है थेटर दुनिया की सबसे बड़ी cryptocurrency स्टेबल कॉइन की अगर मैं बात करता हूं वो है, और यहां पर स्टेबल कॉइन को लेके कुछ भी इंपैक्ट होता है तो cryptocurrency मार्केट पे डायरेक्ट उसका इफेक्ट देखने को मिलता है और वही चीज़ हमें यहाँ पे देखने को मिली। और cryptocurrency मार्केट के अंदर ऑलमोस्ट पाँच से दस परसेंट के बीच में जितने बड़े कॉइन्स हैं वो टूट गए। अब यहाँ पर Bitcoin को लेके आपको समझना पड़ेगा न्यूज़ क्या होती है, टेम्परेरी पुश कर सकती है मार्केट के सेंटिमेंट्स अप भी जा सकते हैं, मार्केट के सेंटिमेंट्स डाउन भी जा सकते हैं। फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की बात करें वो भी दोबारा से फियर के अंदर आ गया है, लेकिन टेक्निकली न्यूज़ क्या होती है, पुश करती है। टेक्निकल्स अगर काम कर रहे होते हैं और कुछ ऐसी बुरी न्यूज़ आ जाए तो वो कहीं ना कहीं और ज़्यादा इफेक्टिव हो जाते हैं। और ये चीज़ हमने आपके साथ में दो दिन पहले भी शेयर करी थी और कल भी शेयर करी थी कि ये जो राइजिंग वेज होता है ये एक बेयरिश पैटर्न होता है। अगर आपने नहीं देखी है तो वीडियो ज़रूर देखिएगा, ये सारी चीज़ें आप सीख सकते हो। और उसके बाद जैसे ही उसके नीचे ये क्लोज किया हमने एक सडन फॉल देखा। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे जो वीकली कैंडल है 200 उसके नीचे ये ट्रेड कर रहा है, और मंथली कैंडल की बात करते हैं 50 मंथली मूविंग एवरेज की बात करते हैं उसके नीचे ट्रेड कर रहा है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे अभी पैनिक नहीं करना है, आपको टेक्निकल यही तो चीज़ हम समझाना चाहते हैं कि क्लोजिंग मैटर करती है। और यही चीज़ हमने कल भी आपके साथ में शेयर करी थी कि यहाँ पर इक्कीस हज़ार से लेके इक्कीस हज़ार पाँच सौ डॉलर पे ये आ सकता है और यहाँ पे आप अपनी एंट्री बनाइएगा। ये सारी चीज़ें ही तो सिखाते हैं, मौके आपको मिलते हैं cryptocurrency मार्केट के अंदर। अब बहुत सारे लोग यही तो बोलेंगे कि अगर वीकली कैंडल के अंदर देखते हैं, वीकली तो सपोर्ट इसको तेईस हज़ार डॉलर थी, उसके नीचे ये चला गया, अब क्या होगा दोस्तों? मैटर क्या करता है, अभी हैं दो दिन, इसके नीचे क्लोज करता है कि नहीं करता है वो बड़ी इंपॉर्टेंस रखती है, उस पे हमें नज़र जो है बना के रखनी है ताकि अगला जो है सिचुएशन हम यहाँ पे जज कर पाएँ। और दूसरी बात है, एक इंपॉर्टेंट मंथली कैंडल की बात करते हैं, लगभग बाईस हज़ार डॉलर पे जो अगर मैं बात करता हूँ पचास मंथली मूविंग एवरेज आ रहा है जो कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, तो यहाँ फिलहाल सपोर्ट मिलनी चाहिए। लेकिन मैटर क्या करता है, क्लोजिंग कहाँ होती है, ठीक है। और अगर मैं बात करता हूँ इक्कीस हज़ार से लेके इक्कीस हज़ार पाँच सौ डॉलर की जो जोन है, एक अच्छी एंट्री पॉइंट आपके लिए यहाँ बन सकती है। अगर आप जो है शॉर्ट टर्म में देख रहे हो तो इस हिसाब से ट्रेड कर सकते हो और यहाँ पे आप कुछ ना कुछ अर्निंग कर सकते हो। और अगर यहाँ से बाउंस बैक होता है तो अगली जो इसको रेजिस्टेंस आती है वो आती है फिलहाल जो फिबोनाची की रेशियो है तेईस हज़ार तीन सौ डॉलर, और उसके बाद आता है लगभग चौबीस हज़ार चार सौ से पच्चीस हज़ार डॉलर के बीच में इसके टारगेट आप लेके चल सकते हो शॉर्ट टर्म के अंदर।
लॉन्ग टर्म के हिसाब से देख रहे हो, एक दोबारा से अपॉर्चुनिटी दे रहा है Bitcoin अगर नीचे आता है, और जैसा कि हमने आपको बोला था कि यहाँ मौका मिलेगा तो आप एंट्री लीजिएगा। तो अब यहाँ पर Ethereum को लेके अभी फ़िलहाल हमारी रेंज में ये नहीं आया है जहां हम एंट्री देख रहे हैं। अगर Ethereum की बात करते हैं, Bitcoin के पेयर के अंदर नहीं टूट रहा है, लेकिन अगर आप एंट्री देख रहे हो 1600 से लेके सवा सोलह सौ डॉलर के आसपास आता है तो हम इसके अंदर एंट्री बनाने की कोशिश करेंगे पहली, और उसके बाद में हम दूसरी एंट्री अगर 1400 डॉलर के आसपास आएगा तो बनाने की कोशिश करेंगे। इसके अंदर भी अभी हम जल्दबाजी नहीं करेंगे, क्योंकि इतना बड़ा कॉइन, दुनिया का दूसरी सबसे बड़ी cryptocurrency जो 100% से ज़्यादा पिछले दो महीने के अंदर बढ़ गई हो, तो और मुझे पता है न्यूज़ अच्छी है, लेकिन यहाँ पे आपने पेशेंस जो है दिखाने हैं, सिचुएशन यहाँ पे समझनी है। अगर आपको एंट्री नहीं मिल रही है तो भैया लेने की ज़रूरत नहीं है, बैठो शांत रहो, दूसरे कॉइन्स पे वर्किंग करो जिनके अंदर अभी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। दूसरा कॉइन है matic को लेके। matic जैसा कि हमने आपको बोला था 0.78 डॉलर के आसपास यहाँ पे आपको आ सकता है, यहाँ पे आप एंट्री बनाइएगा। पहली आप एंट्री यहाँ देख सकते हो, अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं कॉइन्स। मैं ये कहना चाह रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से, Bitcoin Crash हुआ, ALTCOINS crash हुए, तो ALTCOINS और Bitcoin के अंदर हमें अपॉर्चुनिटी यहाँ मिल रही है। दूसरी एंट्री जो बनती है 0.68 डॉलर पे यहाँ पे बनती है, और आने वाले टाइम के अंदर इसका जो टारगेट होने चाहिए 0.93 से लेके 1.1 डॉलर अभी भी हम जो है इसको देख रहे हैं। साथ के साथ में Shiba Inu के लिए भी हमने बोला था कि भैया जल्दबाजी नहीं करनी है, यहाँ नहीं फंसना है। कल की वीडियो देखो, पुरानी वीडियो देखो, सब आपको आइडिया लगेगा। इसी चीज़ को सीखना है आपने। अगर हमारी इस रेंज के अंदर आएगा, और फिलहाल हमारी रेंज के अंदर आता दिख रहा है, अगर ये 1200 से नीचे आता है तो हमने यहाँ पे इसके अंदर एंट्री बनानी है। और दूसरी एंट्री देख रहे हो तो 1000 के आसपास, तो आप कह लीजिए 1200 के आसपास अगर आप मिलती है तो ही इसके अंदर एंट्री लीजिएगा, नहीं तो आप यहाँ पे वेट कीजिएगा। डॉट ने डिसपॉइंट तो किया है, लेकिन डॉट दोबारे से अपॉर्चुनिटी यहाँ दे रहा है। अगर ये जो हमने पहले बोला था कि 7.75 डॉलर पे आए तो आपकी पहली एंट्री उम्मीद करता हूँ आपने ले ली होगी। दूसरी एंट्री अगर आप देख रहे हो तो इस रेंज के अंदर बनती है 60 डॉलर के नीचे, तो दो पार्ट के अंदर आप इसके अंदर एंट्री ले सकते हो, और आने वाले टाइम के अंदर जैसे सिचुएशन सुधरती है तो इसके अंदर भी आपको स्पाइक देखने को मिल सकता है। साथ के साथ XRP की बात करें, थेटा की बात करें, ADA की बात करें, तो ये जो है अच्छे लेवल पे हैं। खासकर ADA की बात करें आधे डॉलर के नीचे आ गया है, तो यहाँ एक एंट्री आपकी बन सकती है। और BNB के अंदर बताऊं तो 280 डॉलर के आसपास यहाँ पे एंट्री बनती है, आप एंट्री बना सकते हो पहली। और इसके अंदर भी हमें लगता है कि जैसे ही सिचुएशन सुधरेगी तो एक अच्छा पंप देखने को मिल सकता है।
बाकी और कोई कॉइन हो, आप जो है ध्यान रखिए, मार्केट के अंदर एक अपॉर्चुनिटी यहाँ मिल रही है। Bitcoin अगर यहाँ से और नीचे जाता है और ये दोबारा से इक्कीस हज़ार डॉलर को टेस्ट करता है तो हमें जो है एक अच्छी अपॉर्चुनिटी ALTCOINS के अंदर मिल सकती है। इसलिए कुछ बचा के रखिएगा, पार्ट में बाइंग कीजिएगा, ऐसा मत झपट पड़िएगा कि एकदम से चीज़ मिल गई मैं यहाँ पे कर लूँ और हम बाद में उसके अंदर एवरेज आउट ना कर पाएँ। यहाँ पर Bitcoin के अंदर भी अगर आप देख रहे हो, एक जो है एंट्री बाईस हज़ार डॉलर के आसपास बनती है, दूसरी एंट्री हमारी इक्कीस हज़ार डॉलर के आसपास इक्कीस हज़ार पाँच सौ डॉलर पे बनती है। उम्मीद करता हूँ आपने वहाँ पे बिड लगा के रखी होगी और कुछ ना कुछ अर्न किया होगा। बाकी बॉटम हुआ है कि नहीं हुआ है उस पर हमें जाना नहीं है। शॉर्ट टर्म में अगर ट्रेड कर रहे हो तो लाइंस पे ट्रेड कीजिए और पैसा कमाइए। लॉन्ग टर्म के हिसाब से देख रहे हो तो कोई भी यहाँ पे परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर कर दिया ट्विटर, Telegram, व्हाट्सएप जहां आपका मन करे, और चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करके जाइएगा। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।